कुछ बहुत बड़ा अपडेट सामने आ रहा है गाइस, जो आप सभी को सुनना और समझना बहुत जरूरी है। इसके अंदर कुछ बातें उठ के आ रही है जिसमें से कुछ क्वेश्चन मार्क भी है, जो चीजें मैं आप सभी के सामने रखने वाला हूं। सबसे पहले कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के जरूर ये बताना कि आप इसके सपोर्ट में हो कि अपोज में हो, क्योंकि गाइस आपका राय बहुत मैटर करता है। इसलिए कमेंट बॉक्स में हैशटैग सपोर्ट या हैशटैग अपोज जरूर चलाना, जिससे लोगों को पता चलेगा कि इस अपडेट के आप सपोर्ट में हो कि गाइस ये चीजें आपको पसंद नहीं है। तो कमेंट बॉक्स आपका है, आपकी राय बहुत मैटर करता है। इस वीडियो का टारगेट लाइक मैं 1000 रखता हूं। एंड गाइस नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि गाइस एक टीचर्स के लिए, आपके लिए तो फ्री है, बट एक टीचर्स के लिए बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है ये चीजें आप लोगों के लिए काम करने के लिए। तो गाइस अपडेट क्या है मैं बताना चाहूंगा। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत गाइस एक चीज लाने का प्लान चल रहा है, वो चीज ये है गाइस, जैसे आप सभी को पता है कि जो साइंस में से हंड्रेड, हंड्रेड में से अगर 35 मार्क्स मिलता है तो आप पास होते हो, मैथ में 100 में से 35 मार्क्स मिलता है तो आप पास होते हो गाइस। बट गाइस इस पासिंग क्राइटेरिया को चेंज किया गया, मतलब कम किया करने की प्लानिंग की जा रही है गाइस। मतलब 35 के जगह किसी बच्चे का 20 मार्क्स भी साइंस में आ जाता है या मैथ में 20 मार्क्स भी आ जाता है तो भी उस बच्चे को 11th standard में एडमिशन मिलेगा और उसको कोई एक्स्ट्रा एग्जाम देने की जरूरत नहीं है गाइस। इस पे काम किया जा रहा है। तो आप इसके बारे में क्या सोचते हो कमेंट बॉक्स में लिखना जरूर। अब एक चीज और मैं बताना चाहूंगा, कुछ क्वेश्चन मार्क है जैसे मैं आप, आपको एक्सप्लेन करके बताना चाहूंगा। देखो गाइस टेंथ स्टैंडर्ड वाले बच्चों के लिए बहुत सारी चीजें होती है। एक बेस्ट ऑफ फाइव भी होता है और बेस्ट ऑफ फाइव के साथ कंबाइंड रूल भी होता है। कंबाइंड रूल क्या होता है गाइस, थोड़ा मैं आपको बता देना चाहूंगा। अगर इंग्लिश और सॉरी साइंस और मैथ में अगर किसी बच्चे को, जैसे आपको पता है कि पास होने के लिए अभी तक, पास होने के लिए अभी तक कितने मार्क्स चाहिए, 100 में से 35 मार्क्स चाहिए रहता था, ओके। और अगर किसी बच्चे का 25 मार्क्स आ रहा है, मान लो साइंस के अंदर उसको, उसको 25 मार्क्स आ रहा है, तो गाइस अगर मैथ के अंदर, मैथ के अंदर अगर उसको 45 मार्क्स मिल जा रहा है, तो गाइस अगर ये दोनों प्लस करके 70 मार्क्स हो जा रहा है, 70 या 70 से ज्यादा, तो भी बच्चा पास हो जाएगा। देखो इसके अंदर इसका 25 मार्क्स है, जबकि पासिंग के लिए कितना चाहिए, 35 मार्क्स चाहिए, पर यहाँ 25, तो साइंस और मैथ को मिला के भी बच्चा क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा। 5 5 कितना हो गया, 10 हो गया, 4 5 6 1 7 70 हो गया, मतलब पप्पू पास हो गया गाइस। ये कंबाइंड रूल के तहत है। उसी तरह से लैंग्वेजेस में इंग्लिश, मैथ एंड मराठी को मिला के अगर 105 हो जाता है, अगर हर किसी सब्जेक्ट में 25 है, किसी में 25 है तो बच्चा फेल है ना। इंग्लिश में अगर मान लो, इंग्लिश के अंदर अगर मैं बोलूं इंग्लिश के अंदर अगर उसको 25 मार्क्स है तो बच्चा फेल है, नहीं, पर ऐसा नहीं होगा। इंग्लिश, मराठी, हिंदी अगर तीनों को मिला के अगर 105 है और एटलीस्ट सब्जेक्ट के अंदर 25 25 मार्क्स होगा तो ही कंबाइंड रूल होता है गाइस। अगर तीनों को ऐड करके 105 होगा तो बच्चा पास हो जाता है। तो गाइस अभी तक तो कंबाइंड रूल था, बट क्वेश्चन मार्क इसके ऊपर है कि क्या कंबाइंड रूल कंटिन्यू होने वाला है, कि उसके अंदर भी कुछ चेंजेस करने वाले हैं, क्योंकि गाइस ऑलरेडी पहले 25 मार्क्स का कंबाइंड रूल मिल जाता था, पर अभी ये क्या करने वाले हैं, मैथ और जो साइंस उसके पासिंग, जो पासिंग मार्क्स था, पासिंग मार्क्स को और रिड्यूस करने वाले। मतलब अगर साइंस और मैथ में अगर 20 मार्क्स आपको मिलता भी है तो भी आप पास हो। पहले कैसा होता था, अगर कोई बच्चा फेल होता था, 20 मार्क्स उसको मिलता था तो गाइस उसको री एग्जाम देना पड़ता था, पर अब री एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, बच्चा डायरेक्ट इलेवंथ में एडमिशन ले सकता है। तो ऐसी चीजों पे प्लानिंग चल रही है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत। तो गाइस इसके बारे में आप क्या सोचते हो कॉमेंट में लिख के हमें जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।